आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है आपको? A vector of magnitude A can be resolved into tworectangularcomponents along X and Y axis. Is A X हो जाएगा A cos theta और ए वाई हो जाएगा A Y sin A sin theta represent as. ठीक है, तो वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? देखो यहाँ पर सबसे पहले मैंने अपनी एक्सिस बना लेता हूँ। तो ये हो गई अपनी Y axis, ठीक है, और ये होगी X axis. इसको लेबल कर देते हैं हम। ये Y axis हो गई अपनी, ये हो गई X axis. तो वेक्टर ए है जिसका magnitude अपना ए है, एक एक वेक्टर है जिसका magnitude ए है और उसका जो X component है वो है A cos theta और Y component अपना A sin theta। ठीक है, तो देखो मैं वेक्टर ड्रॉ कर लेता हूँ अपना यहाँ पर। अब तो समझो मेरा एक ये वेक्टर है ऐसा, ये एक वेक्टर ए, ठीक है, इसका हम देखेंगे अगर इसको यहाँ पर बोलूँ मैं, इसका जो magnitude है वो मेरा वो ए के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, magnitude मेरा यहाँ पर ए के इक्वल हो जाएगा यहाँ पर, और जो इसका कंपोनेंट होगा, यानी ये अगर एंगल थीटा बना रहा है मेरा यहाँ पर, तो जो मेरा ये वाला कंपोनेंट होगा ना इस वेक्टर का अलोंग X axis, इसको बोलेंगे हम A X is equal to A cos theta. ये होगा X axis का कंपोनेंट मेरा, और इसका जो वाई कंपोनेंट होगा मेरा वो हो जाएगा अपना, क्योंकि अगर ये मेरा वेक्टर है तो यहाँ पर जो इस डायरेक्शन में हो जाएगा ना वो हो जाएगा A Y is equal to A sine theta. उस वेक्टर को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे जिसका magnitude ए है, उसका वाई कंपोनेंट ये हो गया, X कंपोनेंट इस डायरेक्शन में हो जाएगा अपना, ठीक है, और एंगल थीटा हो गया उसका अपना। तो ये हो जाएगा इसका रिप्रेजेंटेशन इसकी। Okay, thank you friends.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।